पहले हम circular shape में color करेंगे, तो पहले हम circle बनाएंगे इस तरह से, lightly पहले तो हम circle बनाएंगे और फिर उसके अंदर color fill करना start करेंगे इस तरह से, अब हम question mark draw करेंगे, यह जो center है उसके उपर से, इस तरह से आपको question mark बनाना है, यहाँ से हम इस तरह से joint करेंगे, इसको नीचे की side इस तरह से shift करेंगे, यहाँ से हम एक side pattern बनाएंगे, इस तरह से, again, यहाँ से ऐसे ही, दूसरी side pattern हम यहाँ से बनाएंगे, जैसे number 3 लिखते है, वैसे ही, यह number 3 है, और यह mirror image of number 3 है, अब आपको क्या करना है, इसको इस तरह से joint करना है, जैसे U shape हो, तो यहाँ से हम continue इस तरह से उपर की odd ले जाएंगे, और यहाँ से C shape बनाएंगे, इस तरह से, बहुत ही simple techniques मैं आपके साथ share कर रही हूँ, पहले question mark बनाओ, उसके बाद यहाँ पर इसको joint करो, write down number 3 and extend, again write down mirror image of number 3, then joint this, और इसको हम उपर की side ले जाएंगे, जैसे की U form बनता है इससे, अब हम around this shape, हम सारी petals create करेंगे, सबसे पहले petal हम यहाँ पर बनाएंगे, इस तरह से, दूसरी petal, यहाँ से start करेंगे, next petal हम यहाँ से, उपर की side बनाएंगे, यह जो color को हम इस तरह से separate कर देंगे, अब दो petals है, तो यहाँ के reference से हम इस तरह से petal बनाएंगे, और last petal, हम यहाँ से start करेंगे, और यहाँ पर इसको joint करेंगे, तो again यहाँ पर इस तरह से हमें color shift करना होगा, तो यह हमने बहुत ही सुंदर flower बनाया है, around this flower, हम leaves add करेंगे, मेरी जो सारी रंगोली होती है, बहुत ही सिंपल होती है और हरेक के लिए possible होता है, और अगर आपने note किया होगा, तो सारी रंगोली में बहुत ही कम quantity में color use होता है, इंटरनेट पे आपने बहुत सारी रंगोली देखी होगी, जैसे dotted रंगोली, तो जो हम डॉट की रंगोली बनाते हैं उसमें तक्रीबन चार गुना ज्यादा कलर यूज होता है नॉर्मल रंगोली से तो ये एक benefit है मैं जो रंगोली बनाती हूँ उसका कि बहुत ही कम quantity में कलर यूज होता है तो ये हमने एक leaf pattern बनाई यहाँ पे हम swiss pattern create करेंगे इस तरह से अगें सेकेंड लिफ हम यहाँ पे इस तरह से बनाएंगे और ये जो सारी रंगोली है ये सिर्फ रंगोली के लिए नहीं लेकिन ये जो सारी टेक्निक्स है यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो अच्छा रहेगा उपर की साइट से तो यह हमने दूसरा लीफ बनाया तो ऐसे ही आपको अरांड इस फ्लावर आपको लीफ एड़ करना है अगें मैं इस तरह से यहाँ पे इस वील्स पैटन एड़ करूंगी आप चाहो तो यहाँ पे जो टूल होता है ड्रॉ करने का वो भी आप यूज कर सकते हो जो मैंने काफी सारी वीडियो में यूज किया है कि यहां से इसको एक्सजेंड करते हुए हम इस तरह से शेप करेंगे अब हम औरेंज कलर के डॉट्स रखेंगे अब उसको प्रेस करेंगे इस तरह से इवन आप येलो कलर भी यूज कर सकते हो अगर नीचे की सर्फेस की टाइल्स डार्क है तो उसकेस में आप ये जो फ्लावर है वो येलो कलर बनाना लैमन ग्रीन कलर के लीवस बनाना और ओरंज कलर के डॉट्स तो आप अपने सर्फेस के हिसाब से कलर चूज कर सकते हो तो ये फ्लावर की उपर की साइड मैंने इस तरह से कलर स्प्रेड किया है चलिए देखते हैं कैसे हम यहां पर इस तरह से लीवस पैटर्न ड्राव कर सकते हैं तो ये हमने लीवस बनाए फिंगर से हम इस तरह से स्वेल्स की पैटर्न क्रियेट करेंगे क्विक्क्ली हो जाती है ये स्वेल्स की पैटर्न अब हम डॉट्स रखेंगे अब हम ये तीसरा ग्रूप बना रहे है लीवस का अब हम इस तरह से हम बाती रॉट्स पैटर्स ना हम आपके दूँए सारी स्विल्स पैटन आड कर रहे है as you can see now we will use cotton bird स्विल्स यूजिंग फिंगर मैं एकदम शौर हूँ अगर आप ये रंगोली बनाओगे लोग देखते ही रह जाएंगे अब देखो इसका एक्जाट लोग youtube पे आप ये पहली बार देख रहे होगे इतनी radiant और new style में रंगोली ये जरूर ट्राइ करना definitely बहुत ही beautiful लग रही है actual में आप तो ये mobile में देख रहे हो मैं तो actual में देख रहे हूँ अब हम यहां पे भी इसी तरह से swills pattern add करेंगे जैसे कि हमने यहां पे बनाया था तो चलिए मैं यहां पे create कर देती हूँ I hope आपको पता जल जाएगा यहां पे मैंने दो leaves बनाये है swills pattern मैंने इस तरह से set की है अब हम dots रखेंगे अब यह इसका फाइनल लूक है आप देख सकते हो completely एकदम ही unique design है जो आपने पहले YouTube में कभी नहीं देखी होगी हाँ यह अलग बात है इसके बात देखोगे शायर लेकिन बहुत ही attractive लग रही है और believe me यह तो आप जरूर ट्राइ करना दिवाली के पांच दिन में जो आप फेस्टिवल्स की अलग अलग पांच रंगोली बनाते हो उसमें से एक तो यह जरूर ट्राइ करना definitely बहुत ही अच्छी लगेगी बहुत ही quick बन जाती है और सबसे बड़ा benefit यह है कि बहुत ही कम quantity में color use होता है जो हम dots की रंगोली बनाते है उसके comparison में इसको और भी ज्यादा creative करने के लिए आप इस तरह से इसके अंदर lines add कर सकते हो यह जो lines है मैं stick जो toothpick stick होती है उसकी back side से बना रही हूँ similarly यहाँ पर हम करेंगी चलिए देखते हैं completely करने के बाद कैसा लग रहा है यहाँ पर जैसा shape है वैसे ही आपको यह lines create करनी है leaves में हम इस तरह से patterns add करेंगी तो यह जो है यह second look है हमारी रंगोली का तो आपको जो भी पसंद आए वो आप बना सकते हो thank you so much मेरी चानल आटन क्राफ्ट पर नीदी यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और साथी में ऐसे मैं बहुत सारे flowers की रंगोली बनाई है तो वो भी एक बार जरूर शेयर करना हर एक रंगोली में आप यूनीक ट्रिक्स आपको मिलेगी कि कैसे हम एजी ली रंगोली बना सकते हैं so thank you so much have a nice day keep watching and keep practicing